हेलो फ्रेंज वेलकम टो आर चैनल हालिकास क्रियेशन आज हम सरारा स्टाइल में पैंट बनाने वाले हैं सो इसके लिए हमको एक ओल्ड जीन्स चाहिए और एक ओल्ड प्रिंटेड फैब्रिक सो मैं ये फटा हुआ मेरे थोड़ा फटा फट गया था इसलिए मैं ये पैंट ले रही हूं तो आप कोई भी पैंट ले सकते हो और मुझे जितनी लेंट चाहिए उतनी में कट करूंगी आप अपने अकॉर्डिंग को कैसी जितनी भी लेंट से ये वह आप रख सकते हो तो मैंने ये इतनी लेंट रखी और कट कर दिये सो इधर है ना मैंने एक साइड का अल्रेडी कर दिया है तो दूसरी साइड का मैं बता रहूं कैसे करती हूं को हमको नीचे का जो कट के अथा उदर का लेना है तो ये six inches है मेरा और एक साइड और दूसरी साइड मिलाकेwell inches होगा और मैंने है ना ये कपड़ा जितना कपड़ा था ना उसका मैंने half कर दिया था दो पार्ठ कर दिये थे तो 25-25 inches हो गए थे एक साइड लैक का 25 इंच और दूसरी साइड लैक का 25 इंच जितना भी आपको लेंद चाहिए हाइड चाहिए उतना आप रख सकते हो तो मुझे इतना चाहिए और बागी का मैं कट कर दूगी मैंने कट कर दिया है अब इसका प्लेट्स बनाएंगे सो मेरा जो नीचे का कट किया था ना उतका 12 इंच था पूरे राउंड का सो मैंने 12 इंच तक प्लेट्स बनाने है हमको सो चलो प्लेट्स बनाते हैं सो प्लेट्स बनाने के लिए हमको कोई भी थ्रेट कलर चलेगा और सिलाइ मशीन में अटेज्ट करेंगे और प्लेंट बनाएंगे। प्लेंट रोल्क में में अच्डित को साला को अधना है। कर दियाकश को नियुक्त कुछ गतना मनुअन है। तो तो अब हमारा सिलाई कम्प्रीट है ये हमारा फ्लेर है देख सकते हूँ कितना फ्लेर ही हुआ है अब हम सिलाई करेंगे पेन को पहले उलटा करो और बाद में वो साइड से थोड़ा जो दिख रहे है न मैंने खोला है वैसे आप भी खोल लो और उदर से ही सीलाई करनी है इसलिए हमने उदर थोड़ा खुला है कि हम दस्क नमें जो सीलाई देंगे न तो उसमें वह अच्छा दीखेगा तो पहले उसको ऐसे जैसे मैंने बताया ना वैसे ही कि ठेक ही रखना और त्जी लाई कर देने हैं अंट कि य're thatusta बहुत यूज से ना उमको रखना है और ध्यान रखना के दोनों सीुव टिना ना कर्दे साथ में अतुम कि इदर मैं बता रहे न उदर से ही सीलई करनी है दर जो मैंने बता हैं लाइन उदर से स्टार्ट करना है सिलाई और उदर ध्यान रखना है कि वो जॉइंट ना हो जाए नहीं तो प्रॉब्लम होगा ध्यान से स्टार्ट करना तो अब हम सिलाई स्टार्ट करेंगे एक दम पॉफेक्टली सिराई कर देंगे तो हमारी वो वाली सिलाई कंप्लीट है तो अभी जिदर से मैंने थोड़ा खुला रहे था ना उसके उपर से हम सिलाई देना चलो करेंगे लास्ट यह फाइनल सिलाई है उसके बाद कुछ नहीं है एकदम स्ट्रेडी जाना दो दोई के दोई साइड के एंड को जोइन करना ह हमको एकदम परफेक्टली करना यह हमारा फाइनल लुक है अभी हम इसको प्रायल पैंट के भी बताएंगे यह हमारा फाइनल लुक है पैंट का देख लो बहुत ही अच्छा और यूनिक आइडिया है और बहुत फंकी भी लगता है प्लीज लाइक शेयर और अच्छा आए और ग्वेरा चानल और में बेलो हा वास ए तेंक यू फ्रम्झ